हेलो नमस्ते, welcome back to the channel दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ metro line 6 यानी कि पिंक लाइन का अपडेट। ये लाइन शुरू होती है एस एस नगर यानी कि Swami Samarth Nagar from Lokhandwala, covering almost 15 kilometre का स्ट्रेच। यहाँ से ये लाइन गुजरती है और क्रॉस करती है लिंक रोड को और गुजरती है तंग बहराम बाग के बैक साइड से और ये पहुँच जाती है ऑन टू एस वी रोड और एस वी रोड से ये क्रॉस करती है जोगेश्वरी वेस्टर्न रेलवे ट्रैक को और ये जाती है टुवर्ड्स वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे और वहाँ पे ये क्रॉस करती है वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के फ्लाईओवर को और पहुँच जाती है जोगेश्वरी विक्रोली लिंक रोड पे और वहाँ से ये अपना सफ़र तय कर कर पहुँचती है Vikhroli at the point of eastern express highway. तो आज हम इसका जो है प्रोग्रेस देखेंगे। तो ये जो आप देख रहे हैं आपके सामने में, ये है यहाँ का फर्स्ट स्टेशन जो कि है लोखंडवाला सर्कल के जस्ट आगे में स्वामी समर्थ नगर का स्टेशन। तो यहाँ से भी हम इस लाइन में गुजरेंगे और टोटल तेरह स्टेशंस को देखेंगे और कितना काम यहाँ पे हुआ है उसकी भी जानकारी मैं आप लोगों को देता रहूँगा। तो ऑलमोस्ट इसका जो काम है वो 60 परसेंट सिविल वर्क जो है वो कंप्लीट हो चुका है, जैसे कि आप वीडियो में देखते चलेंगे। इस लाइन की अगर बात करें तो इसका जो डीपीआर है उसे प्रिपेयर किया गया था दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन द्वारा इन दिसंबर 2016 और इसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया था अक्टूबर 24, 2017 को with the cost of 6672 crore rupees के। और ये जो आप ऊपर में देख रहे हैं ये है लाइन टू ए और ये राइट हैंड साइड में है इसका मेट्रो स्टेशन और ये है लिंक रोड। तो इस लाइन को भी ये क्रॉस करेगी और ये आगे बढ़ेगी यहाँ से बहराम बाग के लिए और इसमें आगे आएगा एक और स्टेशन और ये स्टेशन है आदर्श नगर का। तो यहाँ से जो स्टेशन आप देखेंगे और इसके बाद में जो आप पिलर्स देखेंगे वो पिलर्स जो है उस पिलर्स में ऊपर से ये मेट्रो रेल गुजरेगी और नीचे में इसे एक फ्लाईओवर का शक्ल दिया जा रहा है जिससे कि जो ट्रैफिक होगा कार्स का वो उस फ्लाईओवर को मूव करके पहुंचेगा आगे टुवर्ड्स एसवी रोड के फ्लाईओवर के पास में और वहाँ से वो एसवी रोड का फ्लाईओवर क्रॉस कर कर यानी कि जोगेश्वरी रेलवे ट्रैक का क्रॉस करके आगे बढ़ जाएगा टुवर्ड्स वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के लिए। तो ये जो आप फ्लाईओवर यहाँ पे देख रहे हैं ऊपर में जो बना हुआ है मेट्रो का और नीचे वाला जो आप देख रहे हैं टी शेप में, इसमें बनने वाला है व्हीकल, मोटर व्हीकल्स के लिए एक फ्लाईओवर। तो ऐसे दो टाइप के फ्लाईओवर्स इस पूरे Mumbai में मेट्रो ट्रेन में बन रहे हैं, जो कि एक है मीरा रोड और भाईंदर वाले लाइन में और दूसरा जो है वो जोगेश्वरी विक्रोली वाले लाइन में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है बहराम बाग वाला एरिया लेफ्ट और राइट हैंड साइड पे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पूरा जो है रेसिडेंशियल एरिया है, तो इसके बीच में ट्रैफिक बहुत होता है, इसीलिए यहाँ पे जो है मेट्रो रेल के साथ में फ्लाईओवर का भी निर्माण साथ-साथ में किया जा रहा है। जैसे कि आप देखेंगे ये जो टी शेप वाला फ्लाईओवर नीचे में दिख रहा है आपको, ये आगे जाके एक और जो अंडर कंस्ट्रक्शन फ्लाईओवर है जिसे कि ये जाके जॉइंट होने वाला है, वो भी आप इसी लाइन में आगे देखेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट हैंड और लेफ्ट हैंड साइड में ये जो है रेसिडेंशियल एरिया है और यहाँ से ये लाइन इस फ्लाईओवर को आके आगे में जॉइंट हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पिलर्स यहाँ से जा रहे हैं और ये सामने में आपके अभी आ रहा है एक फ्लाई ओवर जो इसे जाके ये कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ से जो है ट्रैफिक आगे बढ़ जाएगी टुवर्ड्स वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के लिए। तो अभी हम आए थे उस तरफ से और ये जो लाइन है ये इस तरफ में आ जाती है फ्लाईओवर के और ये इस साइड से ये लाइन जो है मेट्रो की गुजरेगी टुवर्ड्स वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के लिए, जहाँ पे की है इसका जोगेश्वरी का जय कोच के फ्लाईओवर के पास में एक स्टेशन, जहाँ पे ये लाइन जो है इंटरचेंज देगी लाइन सेवन के लिए। तो इस लाइन को इंटरचेंज मिलने वाला है लाइन सेवन के साथ में भी, लाइन टू ए के साथ में जो हमने पहले देखा लिंक रोड पे, और इस लाइन को जो है इंटरचेंज मिलेगा metro line 3 यानी कि शिप से कुलाबा अंडरग्राउंड रेलवे जो गुजरने वाली है मेट्रो लाइन उस पर भी। और एक और आप लोगों को बता दूं, इसमें एक और इंटरचेंज मिलेगा आपको जो कि होगा लाइन 4 जो कि वडाला से जा रही है ठाणे की तरफ एट कांजूर मार्ग के पास में, और इसे जो है सबर्बन कांजूर मार्ग रेलवे स्टेशन से भी जोड़ा जाएगा। तो अभी हम जो है गुजर रहे हैं जोगेश्वरी फ्लाईओवर के ऊपर से, जो कि जोगेश्वरी का रेलवे ट्रैक आपने देखा नीचे में, उससे ये गुजर कर आगे बढ़ जाता है टुवर्ड्स वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के लिए। तो यहाँ पे जो है अभी आप देख सकते हैं सिर्फ पिलर्स जो है उसे निर्माण करने का काम यहाँ पे चल रहा है। पिलर्स को जो है वो इरेक्ट कर दिया गया है और कहीं कहीं पे जो है इरेक्शन का काम चल रहा है। तो यहाँ पे अभी हम पहुँचेंगे और हम पहुँच जाएंगे ऑन वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पे। तो ये हम अभी पहुँच चुके हैं वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पे और ये सामने में जो आप देख रहे हैं लाइन, यही है लाइन सेवन जिसे कि इंटरचेंज मिलेगा। और ये लेफ्ट हैंड साइड में जो है यहीं पे है जोगेश्वरी का मेट्रो स्टेशन, जहाँ से पे इस लाइन को इंटरचेंज दिया जाएगा।
अभी हम जो है वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे को क्रॉस करके हम पहुँच चुके हैं अभी जे वी एल आर यानी कि जोगेश्वरी विक्रोली लिंक रोड पे। तो यहाँ से अभी हम गुजरेंगे और हम देखेंगे कि यहाँ पे कितना काम हुआ है। जे वी एल आर जो है ये लाइन जो है ये क्रॉस करती है यहाँ से टूवर्ड्स शिप्स के लिए जाती है, शिप्स के आगे में ये जाती है विक्रोली के लिए। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है फ्लाईओवर जो है उसे नीचे निर्माण किया गया है और इसके ऊपर में जो आप देख सकेंगे बीच में से ऊपर में वो है मेट्रो लाइन। तो यहाँ पे भी इसी पॉइंट पे से जो बैक में आपने देखा वहाँ से ये लाइन स्टार्ट होगी और ये लाइन जो है ये ख़त्म होगी एट महाकाली, जहाँ पे कमाल अमरोही का स्टूडियो होता था। ये लाइन जो है ये वहाँ तक जाएगा ये फ्लाईओवर, और ये फ्लाईओवर जाके वहाँ पे एंड होगा। तो एक फ्लाईओवर जो है वो आपने देखा बैक साइड में, और एक और फ्लाईओवर जो है वो यहाँ से स्टार्ट होगा और एंड होगा कमाल अमरोही यानी कि महाकाली केव्स के पास में। तो इससे ये होगा कि यहाँ पे जो ट्रैफिक कंजेशन का बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता था वो प्रॉब्लम कहीं ना कहीं सॉल्व करने की कोशिश की गई है। तो आने वाले कुछ एक सालों में, यानी कि आई थिंक मुझे तो लगता है कि तीन चार साल लगेगा, जिसमें कि हमें पता चलेगा कि इस फ्लाईओवर का इम्पोर्टेंस क्या है, कि यहाँ पे ट्रैफिक कम हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, तो अभी आप देखते चलें यहाँ पे कि सिविल वर्क जो है वो काम बहुत अच्छे से यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है। तो ये जो फ्लाईओवर है ये आपने देखा, ये यहाँ पे महाकाली केव्स के करीब में आके यहाँ पे ख़त्म होता है और यहाँ से जो है मेट्रो लाइन फिर गुजरती है आगे टुवर्ड्स मेट्रो महाकाली स्टेशन के लिए, और यहाँ से ये बढ़ जाती है आगे टुवर्ड्स शिप्स के लिए, जहाँ पे इसे इंटरचेंज दिया जाएगा metro line 3 से, जो कि है शिप से कुलाबा वाली अंडरग्राउंड लाइन। तो अभी हम बात करते हैं कुछ टेक्निकल्स के बारे में इसकी। जे एस पी एल यानी कि जिंदाल स्टील प्लांट लिमिटेड, इसे जो है जैन 2021 में supplying of 1500 metric tons of class A eight eighty grade के रेल्स टू कांजूरमार्ग डिपो को इन्हें कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। और पेंड्रोल राही टेक्नोलॉजीज, इसे भी 2021 में लाइन 6 के लिए ट्रैक्स फास्टनिंग सिस्टम का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो भी इसे दे दिया गया था। तो तब से जो है ये काम इनका स्लोली स्लोली चल रहा है और अभी है 2024, तो 21 से लेकर 2024 में इनका ये काम चल रहा था। तो 2024 में आकर पारस रेल टेक, इसे जो है 80.49 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट जो है वो अवार्ड किया गया है ऑन जनवरी 29, 2024 को, जिसमें कि आता है tracks work, और स्वामी समर्थ नगर से लेकर टुवर्ड्स विक्रोली तक। वहाँ पे इनका काम होगा इंस्टॉलेशन करना, testing and commissioning of ballastless tracks का, और उसमें इंक्लूडिंग होगा supply of buffer stop for line six भी। ठीक है, और बता दूँ आप लोगों को कि मार्च 2024 में सेम इंडिया बिल्डवेल जो है उसे भी एक कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है जिसकी लागत कॉस्ट है 509 करोड़ रुपीस, जिसमें कि उन्हें करना है डिपो का काम, जो कि है 15 हेक्टर्स में। जहाँ पे ये डिपो बनाने का काम करेंगे वहाँ पे इनके काम में इंक्लूडिंग जो आता है वो उसकी जानकारी आप लोगों को दे देता हूँ। इंक्लूडिंग है building boundary walls, earthwork, filling, construction of workshop और उसमें आएगा इंस्पेक्शन बे, स्टेबलिंग लाइंस और ऑटोमेटिक वॉशिंग प्लांट, और आएगा ओ सी सी यानी कि ऑपरेशन एंड कंट्रोल सेंटर। तो ये इन्हें कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है जहाँ पे कि इन्हें कार शेड का काम करना है नेक्स्ट थर्टी मंथ्स में, और इसका जो काम है वो लगभग स्टार्ट होगा मई या जून में, जो कि होगा कांजूरमार्ग कार शेड में। तो दोस्तों ये है लेफ्ट हैंड साइड में आपके पवई लेक, और यहाँ से अभी हम गुजर रहे हैं आगे टुवर्ड्स रामबाग के लिए। रामबाग से हम बढ़ जाएंगे आगे टुवर्ड्स आईआईटी बॉम्बे के लिए, और वहाँ से ये लाइन जो है आगे बढ़ जाएगी टुवर्ड्स विक्रोली के लिए।
तो दोस्तों ये आपके लेफ़्ट हैंड साइड में आएगा बॉम्बे आईआईटी और यहाँ से आप देख सकते हैं विक्रोली तक जो है यहाँ पे काम अच्छी खासा हुआ है। बीच में भी इसके लाइन को जो है आगे जाके लाइन फोर को इंटरचेंज दिया जाएगा, वो मैं आप लोगों को आगे पॉइंट आउट करके बताऊंगा कहाँ पे इंटरचेंज मिलेगा। तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है काम अच्छी खासी गति पे कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों ये लेफ़्ट साइड में जो आप देख रहे हैं पिलर्स और ये है फ्लाईओवर। तो ये फ्लाईओवर के लेफ़्ट हैंड साइड से ये पिलर्स जो हैं जा रहे हैं और ये पिलर जो है ये क्रॉस कर रहा है एलबीएस मार्ग को और लेफ़्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में लाइन फोर जो है वो गुजरने वाली है इसी फ्लाईओवर के अक्रॉस, मतलब इसके ऊपर से, और वो आगे बढ़ जाएगी एलबीएस रोड लेकर टुवर्ड्स थाने के लिए। तो इस लाइन को जो है इंटरचेंज यहाँ पे दिया जाएगा एलबीएस मार्ग पे, जो कि होगा गांधीनगर का स्टेशन, वहाँ पे इसे जो है वो इंटरचेंज दिया जाएगा। तो अभी हम जो है वो क्रॉस कर रहे हैं विक्रोली कांजूर मार्ग का सेंट्रल रेलवे स्टेशन का फ्लाईओवर को। तो इस लाइन को जो है उसे जो है कांजूर मार्ग रेलवे स्टेशन से भी जोड़ने का काम यहाँ पे किया जाएगा। तो इस लाइन को जो है वो अच्छी खासी इंटरचेंज मिलने वाली है विथ थ्री मेट्रो लाइंस और टू, एक सेंट्रल और एक वेस्टर्न लाइन। तो अभी हम जो है लगभग अपने आखिर वाले स्ट्रेच में पहुंच चुके हैं और ये लाइन जो है ये यहाँ पे आके आगे में समाप्त होने वाली है, जहाँ पे ये होगा विक्रोली का स्टेशन। और वहाँ से ये जो लाइन है लेफ़्ट में चली जाएगी, जहाँ पे ये आप देख सकेंगे कि लेफ़्ट हैंड साइड में जो है एक 15 हेक्टेयर्स का बहुत बड़ा प्लॉट है, जहाँ पे कि इसका कार शेड यानी कि डिपो बनने वाला है, जिसकी जानकारी मैंने आप लोगों को इससे पहले शेयर की है। तो I hope कि आप लोगों को जो वीडियो है मेरा पसंद आया होगा और जानकारी जो है वो भी प्रॉपर मैंने आपको देने की कोशिश की है।
तो ये लाइन देखते हैं आप कि यहाँ पे ख़त्म हो रही है, तो ये लेफ्ट हैंड साइड में चली जाती है कारशेड यानी कि डिपो की तरफ, और ये सामने में है ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे। तो आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मैं मिलूँगा आप लोगों को अगली वीडियो में, तब तक खुश रहें, आबाद रहें और जो चाहे वो करते रहें।